अपने जीत का आगाज तो कर लिया है DPWorld ILT20 में, और इस शख्स के बदौलत जो कि है शाहीन शाह अफरीदी, वो आए और वो छाए। आते ही उन्होंने तीन विकेट चटकाए और साथ ही साथ अपनी टीम को जीत भी दिलाया। साथ ही साथ उनका पूरा साथ दिया वनिंदु हसरंगा ने बॉलिंग के साथ साथ, साथ ही साथ बल्लेबाजी से। बल्लेबाजी में 42 ऑफ 19 बॉल्स, 221 के स्ट्राइक रेट से उन्हें बल्लेबाजी करके यहाँ पे Desert Vipers को छह विकेट से जीत दिला दी, वो भी 18.4 ओवर्स में। तो ना सिर्फ वो दो अंक मिले, साथ ही साथ रन रेट में भी इजाफा हुआ है। हेलो एंड वेलकम, मेरा नाम है रिधिमा पाठक, ये है cricket सफारी और जो आज के हीरो हैं वो ऑलरेडी हमारे साथ हैं। हीरो तो खैर आप भी हैं, आप भी हैं, बट ये जो मैच के हीरो हैं Shaheen Shah Afridi, welcome to DPWorld ILT20। मजा आया आपको आज? डेब्यू था।
Thank you थैंक यू. बिल्कुल काफ़ी मज़ा आया। पहला गेम था मेरा और जो अच्छी बात है टीम जीती है, थोड़ा सा फिर आप एज अ टीम और ड्रेसिंग रूम का माहौल भी अच्छा हो जाता है, तो गुड ये है कि मैच भी जीते हैं।
जी, आप कप्तानी संभाल रहे हैं वाइट बॉल cricket में पाकिस्तान के लिए। क्या कैप्टन शाहीन शाह अफरीदी ने आ, जो शख्स हैं आप उसे बदला है कैप्टनसी ने?
<laughs> मैं एज अ प्लेयर भी हमेशा यही कोशिश करता हूँ कि यार अपनी टीम के लिए क्या बेस्ट कर सकता हूँ। इवन फील्ड बैटिंग कुछ भी हो, जस्ट बॉलिंग से सेटिस्फाइड नहीं होता। मेरी यही कोशिश होती है कि यार क्या मैं बेहतर कर सकता हूँ टीम के लिए। सो उसी चीज़ को हमेशा लेके चलता हूँ और आई थिंक वही मेरी सक्सेस का राज है।
Shoaib, as a fast bowler.
पहले तो शादी की मुबारक हो शाहीन की, <laughs> मैं तो शादी पे गया हुआ था और बहुत डिफिकल्ट होगा शाहीन, ट्रैवलिंग को, को काउंट में लेता नहीं cricket में आजकल कि यार ये ट्रैवल भी करते हैं।
Thank you so much.
अब पंद्रह सोलह घंटे ट्रैवल किया, टेस्ट मैच खेले, फिर वहाँ से कप्तानी का प्रेशर लेके वापस आना यहाँ पे और बॉल करना, और कल रात को आप पहुँचे हो ना यहाँ पे, तो मुश्किल होता है ना। ये लोगों को समझाओ कि ये भी एक पूरा जॉब है ट्रैवलिंग भी, बॉलिंग तो एक अलग चीज़ है।
भाई आप मुझसे बेहतर जानते हैं और आई थिंक आप जो आपका रन अप वगैरह था स्पीड, हम तो फिर भी थोड़े से <laughs> बहुत ही स्लो है, लेकिन ऑफ कोर्स ट्रैवलिंग आपको बहुत वो करती है, फटीग में लेके आती है। बट मैं जब कल सुबह आया था मॉर्निंग टाइम तकरीबन फाइव थर्टी, तो मैंने पूरा दिन ही रेस्ट किया था क्योंकि बॉलिंग की लोड वगैरह तो सारी पूरे थे, तो मैंने इसलिए रेस्ट फुल लिया था कि यार मैच है, नाइट का मैच है और आपकी टाइमिंग भी उसके
थोड़ा पहले ओवर के बाद जिस्म खुला था थोड़ा कि नहीं? दूसरे स्पेल में लगा मुझे थोड़ा जिस्म खुला है ना,
तो बेहतर फील होता है। ऑफ कोर्स आपको थोड़ा सा टाइम लेना पड़ता है और T20 cricket में तो आपको हर टाइम प्रोएक्टिव होना पड़ता है कि यार कुछ भी हो सकता है, क्योंकि बैट्समैन बहुत अच्छे खेलते हैं, बल्ले उनके पास बहुत अच्छे हैं।
हम्म।
जी शोएब, आपने आज इनकी बॉलिंग देखी, इनके बॉलिंग के बारे में कुछ पर्टिकुलर लगा कि ये पहले ओवर में इतने इतने जो काबिल हैं और इतना इनको जो सफलता मिला वो क्यों मिलता है?
जी।
आज नहीं मिला बट पहले ही ओवर में 45 विकेट्स ले चुके हैं ये अभी तक टी ट्वेंटी में।
जी, ये तो वन ऑफ द बेस्ट सुपरस्टार है टी ट्वेंटी का और ये तो हमारा चीता है। और मुझे बड़ी खुशी होती है कि मैं तो शाहीन को देखा इसी ग्राउंड में ही पाँच साल पहले, तो जब ये बिल्कुल नया नया आया था और लाहौर कलंदर के लिए खेल रहा था, और तब भी हमने आइडेंटिफाई कर लिया था is going to be something. लेकिन आज इनकी बॉलिंग में तो ऑब्वियसली जर्नी नजर आई, स्ट्रेस नजर आया, सारा कुछ नजर आया, लेकिन जो दूसरा स्पेल शुरू हुआ तो शाहीन ने पकड़ लिया था और बड़ा अच्छा लगता है मुझे इनको देख के। लेकिन मुझे एक शिकायत रहती है इनसे, यार जितना लंबा कद काट है, इतनी बॉलें तुम बैट्समैन को मारते क्यों नहीं हो, विकेटों में ज्यादा मारते हो, ये क्यों करते हो?
असल में आ, मेरे ख्याल से टेस्ट cricket हमारी कम हो रही है शोएब भाई, और टेस्ट cricket जब आपकी ज़्यादा होती है तो उसमें आपके पास एक एज तो ये होता है कि आप बाउंसर ज़्यादा कर सकते हैं। T20 cricket में आपको फील्डर यूज़ करने पड़ते हैं और जैसे मैंने कहा बैट्समैनों के पास बैट इतने अच्छे, विकेटें इतनी अच्छी होती हैं, जैसे आप आज भी देख सकते हैं एक बाउंसर किया वो भी पीछे <laughs> जाके चौका हो गया, तो आपके पास थोड़ा सा मार्जिन कम है,
क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि वो अगली अगले बॉल की एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं आपसे कि ये अंदर करेंगे बॉल, वो <laughs> फिर भी नहीं खेलते।
फिर भी नहीं खेलते।
अंजुम, आपको क्या लगा इनकी बॉलिंग में आज स्पेशल, या इन जनरल जो आपने इनको बॉलिंग करते हुए देखा है, आपको क्या लगता है इनके बारे में स्पेशल?
मैं तो सबसे पहले देखिए, मैं तो इंडिया से आती हूँ तो मैं सबसे पहले ये देखती हूँ कि ये जो अंदर वाली बॉल मारते हैं ना राइट हैंडर को खास तौर पर एलबीडब्ल्यू लेने के लिए या बोल्ड करने के लिए, अगर बैट सही टाइम पे नीचे ना आए तो वो जो I am sure एक स्किल है जो आपने ओवर द इयर्स डेवलप करी है, पर वो पहले आइडेंटिफाई कैसे करी और डेवलप कैसे करी?
टू बी ऑनेस्ट मैं 2015 वर्ल्ड कप में जब मिचेल स्टार्क और ट्रेंट बोल्ट खेल रहे थे, टू बी ऑनेस्ट मैं उनको हमेशा ही अभी भी जब वो खेलते हैं, अभी जब स्टार्क टेस्ट मैच में भी खेला था तो मैं बड़ा क्लोजली उनको देखता हूँ कि यार उनके सक्सेस का राज क्या है, क्योंकि उनका बहुत ही टेस्ट में भी और टी ट्वेंटी और इवन हर फॉर्मेट में उनका होता है। तो उनको देख के, क्योंकि ज़ाहिर सी बात कोई भी लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर जो इस जनरेशन का बॉलर है उसको ज़्यादा फॉलो करता है और वो कैसे सक्सेस लेता है, तो मेरे लिए भी वो एक ऐसे दो हैं क्योंकि उनके सक्सेस राज भी ये हैं कि अर्ली ऑन वो फुल बॉल करते हैं, उनका एंग स्विंग एंगल बहुत अच्छा है। मैं जब पहले मैं अंडर सिक्सटीन अंडर नाइनटीन खेला तो मेरा अवे बॉल नेचुरल था, तो इसको डेवलप करने में भी थोड़ा सा टाइम लगा, बट राइट टाइम पे आया।
मैंने देखा था आपका अंडर 19 वर्ल्ड कप जो न्यूजीलैंड में खेले थे आप, वहाँ से जो यहाँ पर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था 2021 के अंदर, बहुत मेजर डिफरेंस एंड ग्रोथ दिखी। ये जो आप चीज़ें ऐड करते जाते हो, स्पेशली International cricket खेलते हो या लीग्स खेलते हो, कैसे आइडेंटिफाई करते हो कि जो स्ट्रेंथ है वो स्ट्रेंथ रहनी चाहिए और जो, जो हल्की सी अपॉर्चुनिटी है, जिसे हम वीकनेस तो नहीं कहते लेकिन अपॉर्चुनिटी कहते हैं, वो कैसे डेवलप करते हो over the years, over the matches?
देखिए ये है कि आपको हमेशा कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है और मेरा ये है कि यार मैं ज़्यादा वो करता हूँ, सजेशन लेता हूँ कि यार क्या बेहतर है, क्या हो सकता है, क्या मैं बेहतर कर लूँ अपनी टीम के लिए। इवन मैं ज़रा प्रेजेंट में ज़्यादा रहता हूँ कि मैं यार इंजॉय करूँ, क्योंकि आप जब इंजॉय करते हैं आपसे एग्जीक्यूशन वगैरह भी अच्छी होती है, तो I just enjoy my cricket. So
Very good, very good.
Beautiful and we enjoy watching you. एक बार हम पिच मैप पे जरूर नजर डालेंगे आपको ये दिखाने के लिए कि आज आपने कहाँ कहाँ बॉल डाला, और आपसे इसकी स्ट्रैटेजी जरूर पूछेंगे। देखिए, अ, हमने जो नोट किया है वो आप न्यू बॉल से जो है फुलर लेंथ डालते हैं और, अ, जब डेथ ओवर्स होते हैं तो आप उस लेंथ को पीछे की ओर खींचते हैं। ये स्ट्रैटेजी हमें समझाएं।
अर्ली ऑन जैसे नए बॉल का मैं वो करता हूँ फुल पे, क्योंकि उसमें आप ज़ाहिर सी बात टी ट्वेंटी में तो आपको बैट्समैन ज़्यादा मारता भी है, तो उसमें चांस है कि आप वो कभी-कभी बॉल को मिस भी करता है। तो ज़्यादा यही है कि अर्ली ऑन फुल पे बॉल करूँ और स्विंग के लिए जाऊँ। जब आप जैसे ड्यू वगैरह पड़ती है तो आपकी कोशिश हमेशा ये होती है कि आप थोड़ा सा लेंथ को पीछे खींचे और उसको स्लो वेरिएशन में कन्वर्ट करें। तो यही मेरा ये भी प्लान होता है कि यार प्लान बी क्या है, प्लान ए क्या है, लेकिन कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा नई बॉल नए बॉल से आगे बॉलिंग करूँ।
आपका पेस ड्रॉप नहीं हुआ, पेस वही है आपका। तो ये सडनली कहाँ से चीज़ निकल आई कि आपका पेस नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है, क्या बातें शुरू हो गई थी, इसके बारे में बताइए। पेस तो आपका तो वही है अभी तक।
टू बी ऑनेस्ट शुएब भाई, मैं खुद ही कभी कभी जब अभी ऑस्ट्रेलिया में भी खेल रहे थे तो वो जब स्क्रीन पे भी दिखा रहे थे, ऑनेस्टली बॉडी काफ़ी अच्छी लग रही थी मेरी। इवन बॉलिंग में भी जब मैं बॉलिंग स्पेल्स कर रहा था मुझे अपनी तरफ से तो अच्छा फील हो रहा था, बट कभी कभी हो सकता है फटीग भी हो सकती है, बट मैं हमेशा अपनी तरफ से कोशिश करता हूँ कि जितना मैं आ, अपने आप को फिट रखूँ और आ, जब मैं इंजॉय करता हूँ तो मेरे ख्याल से पेस ऑटोमेटिकली अच्छी होती है।
हम्म, आप पश्तो में कह दो कि टूर्नामेंट तुम जीतोगे Desert Vipers में, बताओ पश्तो में कह दो।
<laughs> नहीं, इंशाल्लाह इंशाल्लाह टीम जीतेगी। मैं अब वैसे आया भी काफ़ी कम मैचों के लिए हूँ और
हाँ, लेकिन पश्तो में बताओ तो दो टीम जीतेगी।
टीम टीम ज़मूंग टीम इंशाल्लाह मैचों ګټي।
आ, वो जो कहा है ठीक है।
<laughs> नहीं, मतलब तो समझाएं हमें।
Desert Vipers टूर्नामेंट जीतेगी ये कह रहा है, जैसे मुझे सारा समझ आ गया।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। <laughs> लेकिन, uh, I have to ask you कि क्या आपने शोएब अख्तर को बहुत फॉलो किया था जब आप, uh, फास्ट बॉलर बनना चाहते थे, या आपने क्या सीखा इनसे?
शोएब भाई, शोएब भाई, जब मैं शोएब भाई से भी पहले मिला था तो वो हम, हमेशा मुझे ये कहते हैं कि बैट्समैन के साथ ज़रा करीब से बात करें और उसको ज़रा सा वो करें, तंग करें। तो I think ये चीज़ काफ़ी अच्छी भी होती है। आप एग्रेशन से अगर जब बॉलिंग करते हैं तो आप इंजॉय भी करते हैं और आपकी पेस भी अच्छी आती है, आप इवन क्राउड भी काफ़ी इंजॉय करता है। जब फास्ट बॉलर I think ये नहीं करता तो मेरे ख्याल से वो क्राउड भी इंजॉय नहीं करता और फिर आप ऐसा लगता है कि यार सिर्फ बॉल डालने के लिए आए हो, बॉल करो वापस जाओ। जब आप फास्ट बॉलर के आपके पास एग्रेशन होता है, आप फाइट करते हैं अपनी टीम के लिए तो वो अच्छा होता है। शोएब भाई ऑलवेज लाइक ऐसे ऐसे करके आ गए और बाउंसर मारा सर पे। <laughs> अभी भी हम जब इनकी वीडियो देखते हैं तो एंजॉय करते हैं। हमारे पास अभी है हारिस रऊफ को हमने इसलिए रखा है पाकिस्तान टीम में कि सर पे मारे। <laughs>
कोई ऐसा बल्लेबाज जिनके अगेंस्ट बॉल करने में आपको बहुत मजा आता है?
आउट करने में या किस चीज़ में?
बॉलिंग करते हुए किसी खिलाफ बॉलिंग करते मजा यार
आप आउट ही बोल दीजिए या बॉलिंग बोल दीजिए।
नहीं, एक्चुअली इनका सवाल कुछ और था, मैं सही तरीके से समझा समझा
ये तो ये तो मेरी विकेट है।
अच्छा बता
देती हूँ। उनका सवाल ये था कि कोई ऐसा बल्लेबाज जिनको आपको मजा आता है कि वो
मतलब ये इंडियंस हैं, ये पूछ रहे हैं कि रोहित शर्मा आपको आसान लगता है आउट करते हुए, ये पूछ रहे हैं, ये बताएं।
वैसे मैंने ये पूछा तो
जब स्विंग होता है ऑफकोर्स कोई भी बैट्समैन मुझे लगता है कि यार आउट हो जाएगा, बट ऑलवेज जैसे मैंने कहा टी ट्वेंटी में विकेटें बहुत अच्छी होती है और आजकल बैट्समैन काफ़ी फास्ट हो गए हैं, पहले बॉल से आपको मारना करना शुरू कर देते हैं क्योंकि दो फील्डर ही आपके पास बाहर होते हैं, so for them so easy to hit.
अच्छा गुस्सा चढ़ता है जब कोई ऐसे बैठ के ऐसे शॉट मार दे इतने फास्ट बॉलर को, गुस्सा चढ़ता है ना? सच बताना, क्राउड को बताओ, सच सच गुस्सा चढ़ता है ना?
Shoaib भाई is fast bowler आपको हमें, क्योंकि आप इतनी दूर से आते हो, कोई आपको ये शॉट मारे हैं,
हाँ, कोई उल्टी शॉट मार दे, कोई सीधी मार दे, तो बंदा उसको मैन हैंडल ना कर ले खुद ही यार, दिल करता है ना उसके बाद बंदा फिर उसको बाउंसर करे ना यार।
बंदा कहीं बीमारी मार दो, हाँ, ऐसे ही बिल्कुल ऐसे
बट ये हमारा Shaheen is is one of the best prospect of Pakistan जी, और हम तो इसकी दुआ करते हैं लंबा खेले और पाकिस्तान को ये टी ट्वेंटी अब जून में होने वाला है, इंशाल्लाह वर्ल्ड कप लेके आए जी हमारे लिए।
इंशाल्लाह, इंशाल्लाह,
Well, all the best you, Shaheen. Thanks a lot for
thank you,
thank you,
joining us.
thank you, thank you, thank you so much.
Thanks a lot. And congratulations, आप Desert Vipers को जरूर जो है जीत दिलवाएं।
इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, thank you so much, thank you.
Thank you. Okay, all right. Well, Anjum Chopra, आप पहली बार जुड़ी हमारे साथ cricket सफारी में, एक वार्म वेलकम आपको जरूर देंगे, लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद।
thank you.
International cricket स्टेडियम, हमने ऊर्जा की बात जरूर की थी शो की शुरुआत में, लेकिन यहाँ पे टशन भी देखने को मिला। टशन दिखा उन दोनों टीम्स के बीच जो कि पिछले साल के फाइनलिस्ट थे, और टशन दिखा ऑडियंस और क्राउड के अंदर जो कि Desert Vipers को फुल और कंप्लीट सपोर्ट देने आए थे, और उन्होंने जो है उन्हें निराश नहीं किया, जीत भी दिलवाई और दो अंक भी लिए और खूब एंटरटेन किया यहाँ पे हमारे पूरे ऑडियंस को। हमारे साथ हैं शोएब अख्तर, साथ ही साथ निखिल चोपड़ा। अंजुम चोपड़ा को हम वार्म वेलकम देना चाहते थे, वो निकल गई। <laughs> उन्होंने बोला अगले शो में करने वाला हमारा welcome. But let's talk about the match and of course Shaheen Shah Afridi के बारे में बहुत बातचीत की, लेकिन वनिंदु हसरंगा क्या कमाल की बल्लेबाजी की, 221 के स्ट्राइक रेट से 42 run in just 19 balls.
Match winning, सारा का सारा प्रेशर हटा दिया।
हम्म
देखिए अनुभवी खिलाड़ी हैं और अभी हाल में श्रीलंका में जो लीग हो रही थी वहाँ पे खेल रहे हैं, अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे थे, जिम्मेदारी अपने कंधों पे ली। एडम होस के साथ जो साझेदारी उन्होंने की, वो रन बॉल खेल रहे थे, सारा दबाव 200 के स्ट्राइक रेट से मैच विनिंग 42 रन उन्होंने बनाए, सारा प्रेशर वो लेके गए बॉलर्स के ऊपर।
हम्म
पहले छः ओवर में शायद 36 रन बने थे। अमूमन आप देखते हैं जब आप 160 रन चेस करने हो तो जो भी टीम बैटिंग कर रही होती है, चेस कर रही होती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ी से रन बनाना चाहते हैं, वो नहीं हुआ। ये 42 रन की ये पारी जो है ये मैच विनिंग पारी रही। उसके बाद वो मोमेंटम, फिर आजम खान आए, उन्होंने फिर वो मैच जिताया।
जी शोएब कमाल के ऑलराउंडर हैं, क्योंकि अगर बल्लेबाजी उन्होंने बहुत अच्छी की तो गेंदबाजी भी काफी किफायती की, एक विकेट भी चटकाया और 6.5 की जो इकोनॉमी थी उनकी।
बिल्कुल ऐसे ही है, बड़ा यूजफुल प्लेयर है फॉर टी ट्वेंटी फॉर्मेट के लिए। लेकिन जब पहले बॉल से आगे उसने मारना शुरू किया, वो लगता है कि शायद पिछले कुछ सौ बॉलें खेल के अंदर आ रहा था, तो हसरंगा ने होस के ऊपर जो बेचारा फंसा हुआ था उसके ऊपर से प्रेशर हटाया, तेज रन किए, पार्टनरशिप बिल्ड की साठ सत्तर रनों की और एक बुनियाद डाल के मैच निकाल दिया। सो, दूसरा ये कि बॉलर तो वो आपको पता ही पता है आपको कि वो कितनी अच्छी बॉलिंग करता है।
हम्म।
इस किस्म के प्लेयर तो टी ट्वेंटी के वो क्या कहते हैं प्लेटिनम टाइप के लोग होते हैं।
हाँ जी।
तो शाहीन शाह हो गया जैसे हसरंगा हो गया, हर काम कर लेते हैं। तो आई थिंक इट्स मुश्किल सिचुएशन में ये डेजर्ट वाइपर को निकाल के मैच दे गए, अदरवाइज ये फंस गए थे वैसे बाय द वे। और आजम खान ने हाँ
मुकाबला जीता है। और एक खिलाड़ी की काबिलियत का कब पता चलता है? जब उनका उतना अच्छा दिन ना जा रहा हो, जो उनकी कोर स्ट्रेंथ है। वानिंदु हसरंगा की गेंदबाजी, आपने साढ़े छः की इकॉनमी की बात की, मैं कहता हूँ अभी उनका बेस्ट आपको इस टूर्नामेंट में दिखेगा। जिस पेस से वो आज गेंदबाजी कर रहे थे, जो एक अपील भी हुई down the leg side, umpire ने वो अपील को नकार दिया था, रिव्यू, उस एक गेंद से वो जो कॉन्फिडेंस पता चल रहा था कि हर ओवर में वो कॉन्फिडेंस वापस आ रहा है। विकेट चाहे आज एक मिली, लेकिन अभी आपको हसरंगा का वो बेस्ट नजर आएगा क्योंकि पेस आज उन्होंने और धीरे डाली है।
बस कर पगले,
<laughs> इतना नहीं।
बस कर, बस कर, रुलाएगा, बस कर दे।
<laughs>
जी आप आप <laughs> आप देखिए यही जो मजा है ना, यही है मजा cricket सफारी का, क्योंकि
हाँ, हाँ,
मान लिया हसरंगा अच्छा खेला है, इतनी तारीफ है, वो ठीक है, कौन सा वर्ल्ड कप
हसरंग <laughs> तो तो प्लेयर चेंज कर देते हैं, आजम खान के
हाँ,
हाँ जी हाँ जी
बारे में बात कर लेते हैं फिर।
आजम खान।
हाँ, मेरे बारे में बात करो, मेरे बारे में बात, फुल ऑफ माय सेल्फ।
<laughs> नहीं आप
<laughs> आजम खान यार वो मोइन खान के बेटे हैं, ये आपको इन्फॉर्मेशन मैं आज दे रहा हूँ।
जी
हम्म
और इतना इन्होंने ब्रिलियंट कैच किया, ये लगता है कि एजाइल नहीं है, ये पहुंच नहीं पाते हैं। वो भाई ये पहुंच जाते हैं। और इनके कैचेस ऐसे कई ऐसे कैचेस हैं कि जो उन्होंने ये करके दिखाई। ये पीएसएल के फॉर्मेट में भी मैंने इनको देखा हुआ है, ये बड़े दूर भाग के पहुंचे हैं। देखें आप, पूरा एक ग्राउंड कवर किया और कैच किया उन्होंने, ये देखिए, और वेल जेस्ट कैच, और एट द सेम टाइम ये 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 हार्ट का निशान। सो तो वो एजाइल है, आपको लगता है कुछ जिसामत उनकी बड़ी है, वो शायद पहुंच नहीं पाएंगे, पहुंचते हैं वो।
हम्म
जी बिल्कुल, एजिलिटी की बात की, ऊपर से दम कितना, जिस तरीके की उन्होंने बल्लेबाजी की वो भी कमाल की थी।
वो बड़ी जोर की शॉटें मारता है वो वो उसके पास बैटिंग निखिल ही बता सकते हैं, मैं ज़्यादा बैट्समैन बैटिंग जानता नहीं, लेकिन हाथों में बड़ी जान है उनके, बैट स्पीड बहुत अच्छी है और आर्म स्पीड में भी बहुत जान है।
जी जी।
वो इतना बड़ा खड़ा होता है, वो जब मारता है तो बैट वो वो ये और जो फिन है ना, ये कहते हैं कि बॉल को मारो नहीं, ये बॉल को फाड़ दो, तो इस तरह किस्म की शॉटें मारते हैं।
हम्म।
जी
ये जो एबिलिटी है ना, और जिस नंबर पे आके बैटिंग करते रहे, जब आप पाँच नंबर छः नंबर मैचेस फिनिश करना इतना आसान नहीं होता, क्योंकि गेंदें कम होती हैं, रन बनाने होते हैं।
नहीं,
जो काम MI Emirates के लिए टिम डेविड कर रहे हैं, पोलार्ड करते थे, बीच में आके मध्य क्रम में ऐसे मैचेस जिताना टॉप क्वालिटी, इसमें कोई दो राय नहीं।
हाँ।
आपको ये मैचेस जिता रहे हैं, मैं तो उनको पहली बारी आज बल्लेबाजी करते हुए देखा, मैं उनकी बल्लेबाजी का फ़ैन हो गया।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल उस तरीके की
बस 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 मेरे दोस्त।
<laughs>
ये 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 जो है ना, ये कल भी आपको देखने को मिलेगा और आपको बता दें कि कल कौन सा मैच है, क्योंकि वो होने वाला है यहीं पर दुबई International Cricket स्टेडियम में। देखिए सफर बहुत लंबा है, कल मिलेंगे Dubai Capitals Abu Dhabi Knight Riders से, यानी सामने होंगे डेविड वार्नर, दूसरी तरफ शाहरुख खान की टीम। अब ये जो है ये दोनों टीम्स को यहाँ पे आके परफॉर्म करके आपको अपने आप को वो दो अंक दिलाने होंगे, क्योंकि वो दो अंक जो है उसी का ये सफर जो है बहुत लंबा है, सत्रह फरवरी को खत्म हो रहा है। लेकिन डेविड वार्नर डेविड वार्नर कप्तानी से उन्होंने हमें इंप्रेस किया था पहले मैच में, लेकिन उनका जो बल्ला है थोड़ा खामोश रहा है, थोड़ा स्ट्रगल भी करते हुए आए नजर। पिछले मैच में बीस रन जरूर बनाए, लेकिन वो स्ट्रगलिंग जो है फेज वो चालू है।
जितना बड़ा बैट्समैन है आपको दस गेंदें चाहिए, दो हिट्स आए, कॉन्फिडेंस आए, you are back in the form. और वही आप देखना चाहेंगे डेविड वार्नर से। स्ट्रगल कर रहे थे, बीस रन बनाए, लेकिन एक इनिंग्स दूर है वापस फॉर्म में आने के लिए। और जब इनका बल्ला बोलेगा, खासतौर से अगर कल भी ये टॉस जीते हैं और चेस करने का फैसला लेते हैं शाम के समय में, पावर प्ले के बाद बैटिंग करना आसान हो जाता है। वो छत्तीस गेंदे में से अगर बारह पंद्रह गेंदे खेल लेते हैं, बैटिंग करना आसान होगा। फॉर्म में आ, आपको जल्द ही वापस देखेंगे। अभी अंतर्राष्ट्रीय cricket खेल के आए हैं और ये बैटिंग कंडीशंस बहुत बढ़िया है यहाँ, खासतौर से दुबई में।
शो आपने जितना नोटिस किया, व्हाट्स गोइंग रॉन्ग?
नहीं बस इनिंग हुए हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
हम्म।
जो ही बल्ले बॉल लगना शुरू होगा तो वो फिर फेंटी लगाएंगे, लंबी चौड़ी जो कहते हैं फेंटा, वो फेंटा लगाएंगे। और आई होप कि वो जल्दी कर लें, क्योंकि आ, बाकी आप Desert Vipers की परफॉर्मेंसेस देख रहे हैं, पॉइंट टेबल्स आप देख रही हैं, तो दो पॉइंट इनके लिए जीतना बहुत ही, वो क्या कहते हैं हिंदी में, महत्वपूर्ण होते हैं।
आहा, क्या बात है,
जी थैंक you very
महत्वपूर्ण, बहुत बढ़िया बात
महत्वपूर्ण।
much.
जी। ये ये एक शब्द हमने आपको सिखाया, आपने आज मुझे फेटे सिखाए। लेकिन <laughs> अगर हम बॉलर्स की बात करें, दूसरी तरफ से अली खान ने बहुत ज़्यादा इंप्रेस किया। आज हम यॉर्कर्स की बात कर रहे थे सुबह सुबह, और जिस तरीके से उन्होंने यॉर्कर्स डाल डाल के सामने वाले बल्लेबाजों को फंसाया, वो कमाल का है।
बिल्कुल ऐसे ही यार। और मैंने जैसे कहा ना कि एक जनरेशन इम्प्रेस्ड हुई और आज आके वो बॉलिंग कर रहे हैं, तीन आउट किए, उनतीस रन दे के। अच्छा, ऑनेस्ट फास्ट बॉलर हैं, ईमानदारी के साथ जोर लगाते हैं।
हम्म।
ये एक बड़ी कम क्वालिटी होती है बॉलर्स के अंदर कि यार मैं जान मार दूंगा, जान दे दूंगा और मैं आउट कर लूंगा।
और इनके तो बहुत बड़े फैन भी हैं अली खान, तो इनकी गेंदबाजी
सो हाँ हाँ हाँ
बातचीत हुई थी हमारे साथ cricket सफारी में।
से इंस्पायर्ड और रोल मॉडल।
थैंक्स यार। बट द थिंग इज यार कि मुझे खुशी होती है यार कि जो बंदा जान मार रहा है, आज मुज़ारबानी जान लगा रहा है फील्डिंग में, ड्रेक्स गिर रहा है, इतना बड़ा कोई आठ फुट का आदमी, वो किस तरह यार वो देख लो फॉलो थ्रू पे बॉल रोक रहा है।
हम्म।
ये ऑनेस्टी यार बहुत मजा देती है मुझे, मैं आपको सच बात बताऊं।
हम्म।
Do you count yourself as an honest fast bowler? Because we do.
Honest fast bowlers, या Honest fast bowler.
Yeah? All right.
हम्म।
लेकिन ये जो सवाल मैंने आपसे सुबह सुबह पूछा था, दोपहर को पूछा था कि ये नहीं सुबह नहीं
वही मैं बोला सुबह सुबह तुम सुबह उठ ही ना जाओ।
सर आप कौन से सात बजे उठ के जो आप बोल रहे हैं?
चार बजे तुम पहुंचती यहाँ पे।
हाँ।
चार बजे तो निकलते हो तुम लोग।
नहीं जो हमने दोपहर में हमने बात की थी कि ये जो टॉस जीतकर मैच जीतने वाला जो सिलसिला चलता जा रहा है इसके इसका क्या किया जाए?
निखिल मैं आपसे सवाल पूछता हूँ यार ये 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 ट्रेंड कब चेंज होगा?
जी।
ये टॉस जीत के बाद में बैटिंग करने वाला मुझे ये बताओ।
देखिए बहुत ज़रूरी है शोएब भाई 160 भी आपने देखा कि गेम बन रहा था।
बन रहा था।
बिल्कुल जो गेम बन रहा था आपको जो भी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है आपने ये नहीं सोचना कि जाके हमने 190 रन बनाना।
हम्म।
अगर आप 160 165 का टारगेट लेके चलते हैं आपको देखना है कि पांच बॉलर में से हमने कौन से एक बॉलर या दो बॉलर के दो ओवर वो कैपिटलाइज करने वहां पे पंद्रह पंद्रह बनाएंगे आप एक सौ पचासी एक सौ नब्बे एक सौ नब्बे बनाने के लिए टॉप क्वालिटी बैटिंग एफर्ट चाहिए। ये 160 में भी गेम में थे gulf giants, ऐसा नहीं है कि gulf giants गेम में नहीं थे और उनको मौके मिले थे। वो अंत में आके वो वनिंदु हसरंगा अच्छी बैटिंग करके गए, आजम खान अच्छी बैटिंग करके गए, तो वो गेम में बने रहे थे। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही एक तरफा हो जाता है। इतना भी गीला नहीं हो रहा कि सेकंड हाफ में कोई भी बॉलर कुछ नहीं कर पाता।
नहीं नहीं बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक कह रहे हैं इतना भी गीला नहीं हो रहा सही बात।
और
बट जो टीम सॉरी जो टीम पहले बैटिंग कर रही है उसको ये सोच के ही बैटिंग करनी है कि जो भी आपका टोटल आ रहा है ना उससे आपको कम से कम पंद्रह या बीस रन प्लस करना है, लेकिन वो पंद्रह बीस रन प्लस करने के लिए पहले छह ओवर में आपको ऑल गन्स ब्लेजिंग नहीं जाना।
जी बिल्कुल। चलिए इसी के साथ आज सातवां मैच था DP world ILT20 का। एक बार आपको पॉइंट्स टेबल दिखा दे। अब जितनी भी टीम्स हैं, जितनी भी छह टीम्स हैं, सबका खाता खुल चुका है। Desert Vipers ने आज अपना खाता खोल लिया और MI Emirates के पास चार पॉइंट्स हैं और उसके बाद Dubai Capitals दो पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर हैं और उसके बाद gulf giants तीसरे नंबर पर एंड द लिस्ट कंटिन्यूज. लेकिन ये अच्छी बात है कि जितनी भी टीम्स है, जो छह टीम्स भिड़ी हैं उस ट्रॉफी के लिए, सबने अपने जीत का खाता खोल लिया। MI Emirates on the top. लेकिन gulf giants चैंपियंस थी, जितना आपने देखा है उनको चैंपियन बनने और चैंपियन बने रहने में फर्क है।
हम्म।
क्या वैसी टीम नजर आ रही है?
देखिए टी ट्वेंटी में जब आप क्वालिफाई करते हैं ना आपको दो दिन अच्छे चाहिए, two good days T twenty में, बिकॉज अगर एक टीम नीचे लगी होती है तो समय नहीं होता आपके पास वापसी करने का। So it's all about that day. Gulf Giants भी एक खतरनाक टीम है, लेकिन वाइपर्स मुझे लगता है इस पूरे प्रतियोगिता में जितनी मजबूत उनकी गेंदबाजी नज़र आ रही है वो एक खतरनाक टीम है। आपके पास आमिर, आपके पास शाहीन अफरीदी और फिर बीच में आके गेंदबाजी करने के लिए वनिंदु हसरंगा आ गए, तैमिल मिल्स आ गए, तो बहुत ही एक कंप्लीट बॉलिंग लाइनअप नजर आ रही है और बैटिंग में भी आपके पास मैच विनर्स हैं। दो टीमें जो मुझे अच्छी नजर आ रही है वो MI Emirates भी है, लेकिन उस दिन के बारे में कौन सी टीम है उस दिन ज़्यादा अच्छा खेलती है, सो ये इंटरेस्टिंग होने वाला है पूरा का पूरा टूर्नामेंट।
कह भी दिया कुछ कहा भी नहीं। कह रहा है डेजर्ट वाइपर जीत रही है टूर्नामेंट, फिर कह रहा है बोल दो ना यार, मैंने तो पीछे बैक स्टेज पे भी यही बातें कर रहे थे।
<laughs> नहीं नहीं ऐसा नहीं है, नहीं अभी वो टोपी भी तो है।
बट शोएब, आपके लिए, आपने जितना टीमों को
हाँ।
हम्म।
देखा है और हम चैंपियन टीम की बात करें, उसके लिए एक माइंडसेट लगता है और आपसे बेहतर कोई जानेगा नहीं चैंपियंस का माइंडसेट कैसा होना चाहिए, तो किस टीम में नजर आ रहा है वो?
वो मुझे डेजर्ट वाइपर में नजर आया। बॉलिंग रिदमा, अगर आप देखें दुनिया को भी cricket उठा के देखें, bowlers wins the game for you. या बॉलर बचाते हैं या आपको मैच बना के देते हैं। उनके बॉलर्स आए, आमिर ने बहुत अच्छा किया, शाहीन ने आपको विकेटें लेके दी ना, मिल्स ने आपको विकेटें लेके दी ना, तभी टोटल नीचे आया ना, अदरवाइज ये तो 200 का विकेट है। सो अदरवाइज अगर आप ये देखें, अब यहाँ पे जब आजम आए थे, यहाँ पे ओवर आउट करने वाला बॉलर होता, एक आधा स्पिनर होता आपके पास और एक आधा स्पिनर होता तो फंस गया था मैच।
हम्म।
तो लेकिन वो आजम वहाँ पे ले गया, वहाँ पे पेस काम नहीं करनी थी, वहाँ पे कोई अनऑर्थोडॉक्स हसरंगा टाइप काम करना था। But I think Desert Viper looks a very very strong team for me.
इसके बारे में हमने चर्चा भी की थी, शोएब भाई भी थे, वसीम भाई के साथ भी, कि जब शाहीन अफरीदी दो ओवर डाल चुके थे, gulf giants की दो विकेटें स्कोरबोर्ड पे लगी हुई थी सात रन पे, तीसरा ओवर उसी समय शाहीन को करवाना चाहिए था, क्योंकि वो क्रिस लिन की साझेदारी नवासी रनों की जॉर्डन कॉक्स के साथ 160 पे ले गई। क्रिस लिन नए बैट्समैन, क्रीज पे जिस रिदम के साथ शाहीन अफरीदी डाल रहे थे, दो अच्छी गेंदें पड़ जाती तो ये गेम का रुख और कुछ होता। So you need to try and pick up wickets, और बड़ा मुश्किल होता भी किसी भी टीम के लिए जब आप तीन विकेट्स गवा देते हैं पावर प्ले में, वहां से वापसी करना, क्योंकि आप एवरेज छः बैट्समैन ही तो खिला रहे होते हैं।
जी बिल्कुल, चलिए इस पर चर्चा करते रहेंगे, but thank you so much gentleman, thanks a lot for joining us on Cricket Safari. आपको याद दिला दें कि कल फिर से मिलेंगे, आपसे मुलाकात होगी Dubai Capitals और साथ ही साथ अबू धाबी नाइट राइडर्स भिड़ेंगे यहाँ पर। Till then, good night.